तो सबसे पहले मैं बता दू कि आज रेडमी इंडिया ने लॉंच कर दिया है रेडमी नोट 9 pro अब आ गया है रेडमी नोट 9 pro और रेडमी 8 प्रो का रिप्लेसमेंट होकर के आगया है रेडमी नोट 9 pro max थोड़ा सा कंफ्योजिंग लग रहा होगा पर सिंप्ली भासा में बोले तो नोट सीरीज के दिया प्रो ले लिए और प्रो सिरीज के जगा प्रो मैक्स सिरीज ले ल क्योंकि उसका बहुत ज्यादा बड़ा नाम हो जाता है बोलने में तो चलिए आगे बढ़ते हैं सबसे पहले स्पेसिफिकेशन के तरफ तो स्पेसिफिकेशन में आपको डिस्प्ले की बात करें तो मैं आपको पहले प्रो का बता देता हूं रेडमी नोट 9 pro के बारे में तो उसके डिस्प्ले के आपको एकस्पेक्ट रिश्यो मिल जाती है 20 इंटू 9 एकस्पेक्ट रिश्यो मिल जाता है सिनमेटिक रिव्यू का आपको रिश्यो मिल जाता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो 6.67 इंचेस की डिस्प्ले आपको मिल जाती है जो कि बहुत ही बड़ा डिस्प्ले मिलता है जो कि बहुत ही अच्छी बात है पर यह एक डाउन फॉल यह है कि आपको जादा में आपको डिस्प्ले कम से कम तो अगर आप एश्य में अचे बात करें चेयर कë चेयर को बढ़ते है मिल जाता है जिसके हम आपको 16 मेंगा पिक्सल का tari région 28 कैमरी में मिल जाता है कैमरे में आपको एक साफे है यहां पर यहां पर यहां सेंसर सेंसंग के तरफ से फॉर्टी एट मेंगा पिक्सल का मिलता है जिसका आपको एंगल में मिलता है जो कि अच्छा है और आगे बात कि इसके आगे पिक्सल का Micro Lens मिलता है जो कि अप्ग्रेड़िए है पीछे आगर आप देख गई Note 8 Pro में जो कि इसमें आपको दो मेगा पिक्सल का Micro Lens मिलता ता अब इसमें आपको 5 में पिक्सल का मिलता है जो कि 2 Megapixel का camera का है तो यहां पर आपको यह हो गया camera setup का complete आगे हम लोग बात करें इसके design की तो और है design मिल जाता है जो कि inspired है Redmi Note 8 Pro series से इसमें पर आपको थोड़ा सा curved मिल जाता है 3D curved मिल जाता है जिसे आपके हाथ में आप phone को अच्छी तरह से feel में पकड़ सकोगे इसकी protection की बात करें तो आपको Gorilla Glass 5 का protection मिल जाता है आगे भी पीछे भी और साथी साथी इन्हों इंट्रेट्यूस के लेंस में भी जो कि बहुत ही अच्छा बात है क्योंकि लेंस बहुत ही जल्दी scratch हो जाता था इससे पहले तो यह आपको मिल जाता है इसकी आगे हम लोग बात करते जाता है जो कि आज तक सबसे जादा बैटरी बैकप इन्होंने नोट सीरीज में लाया है तो इसे चार्ट जोन में जादा टाइम लगेगा क्योंकि आप 18 वाट का चार्जिंग दे रहें इंदा बॉक्स में तो यह थोड़ा सा डाउन फॉल मेरे को लगा यहां पर इसके आ जो कि बहुत ही अच्छा बात है पी टोई कोटिंग के साथ आपको वाट आप स्प्लैश रजिस्टेंट जिन को जिसको बोलते रेडमी तो यह आपको मिल जाता है यह ओवराल हो गया पैकेज आपको नोट 9 प्रो सीरीज का आगे हम लोग मैक्स की बात करें तो मैक्स में क् अइंट्यक में इस्ट नहाः के तरफ से हैं वाद को स्कृतिया अशनक में जाता है डीसटेंट 7 20 प्रो सिरिश के बारे प्लस की टिस्प्लेय के से अब हम लोग तरफ बरते हैं तो केमरे में आपको QD- द जाते है 64 MP का QD- Camera मिलता है जो की प्राइमरी चामरा आपको 64 MP मिलता है इसके बाद आगे आपको वाइड एंगल मिलता है जो की 8 MP का same angle of view मिलता है आपको इसमें भी 119 degree का angle of view मिलता है इसके आगे हम लोग बात करें तो वही 5MP का micro lens मिलता है जो कि focus length भी same है 2-10 cm इसके आगे हम लोग 2MP का depth sensor मिलता है तो यहाँ पर यह complete हो गया camera में इसमें भी आपको simply वही protection मिलती है अगर Gorilla Glass 5 की 3 layer की protection lens back और front में display में जो की protection मिलता है front camera की बात करें तो front camera में आपको 32 Megapixel का front camera मिलता है जो की बहुत ही अच्छा बात है और इन्होंने एक चीज़ कुछ-कुछ नई features इंट्रड्यूस के है जो की selfie में slow motion है जो की बहुत ही अच्छा बात है टिक्टॉकर्स के लिए बहुत ही ज्यादा अच्छा है जो की वह manual में आपको RAW तरह से मतलब manual में full control मिल जाता है camera के तरफ recording में वह भी दोनों में बहुत ही ज्यादा अच्छा फीचर मिला है वाइब्रेशन मोटर्स वह आपको haptic feedback इसमें भी मिलती है नोट 9 और प्रो में और प्रो मैक्स में तो यह बहुत ही अच्छा बात है इस क्या के एक नहीं इन्हों ने इंट्रड्यूस किया है साइड मॉंटेड फिंगर्प्रिंट जो गमी के तब से के 30 प्रो से इन्हों न नहीं मिलता है वह सिंपली आपको आयर ब्लास्टर 3.5 जैक टाइप सी का चार्जिंग पोर्ट सिंग में आपको बात करें तो तो टू सिम स्लॉट और एक स्लॉट मिल जाते है जो कि बहुत ही अच्छी बात है आगे हम लोग इसकी प्राइजिंग की बात करें में मिलता है भी मिलता है जो कि आपको पड़ता है कि बहुत ही अच्छी बात है तो कि बात करें तो पंदरहहजार पड़ता है जो कि चोदर जार लौस्ट निन्युन वे परता है और इसके बाद आपको 128 GB वेनिड मिलता है जो कि मैक्स बोलेंगे प्रो मैक्स के नाम से ही जाना जाएगा तो इसमें आपको 18,900 पड़ेगा जो कि यह आपको मिलता है स्पेसिकेशन और प्राइजिंग और अगर मेरे से कुछ मिस हो गया तो कॉमेंट कर देना नीचे मैं आपके कॉमेंट को पिन कर दूंगा ठीक है और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगते इस वीडियो को लाइक और शेर करना ना भूले है मार्चन को भी तक हमें सब्स